Hello everyone, I am Riddhi and you watching Sky Is The Limit. So आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्पेशली makaut स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि makaut स्टूडेंट्स क्वेश्चन कर रहे थे कि भैया हम लोगों का रिजल्ट कब तक आउट होगा। मेनली जो एंड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स है, एट्थ सेमेस्टर के जो जो स्टूडेंट्स हैं वो क्वेश्चन कर रहे थे भैया हम लोगों का रिजल्ट कब तक आउट होगा, क्योंकि हम लोगों को जॉब ज्वाइन हम लोगों को करना है, हम लोगों को हायर स्टडी करना है। तो स्पेशली जो एंड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स वो क्वेश्चन कर रहे थे। पर आज मैं आपको सभी स्टूडेंट्स के लिए बता देता हूँ जो जो makaut के अंडर में है कि कब तक आपका रिजल्ट आउट हो सकता है, टेंटेटिव डेट आपका क्या है। और कुछ कुछ स्टूडेंट्स ये भी क्वेश्चन कर रहे थे कि भाई वार्निंग अगर आया है तो रिजल्ट हम लोगों का रुक सकता है, इसका भी आंसर मैं आपको दे देता हूं। देखिए दो एक्चुअली आपका आंसर है, एक तो रिजल्ट कब तक आउट होगा एंड सेकेंडली वार्निंग अगर आया तो रिजल्ट क्या आपका नहीं मिलेगा। देखिए इसी पे मैं आपको बता देता हूँ, वीडियो ज़्यादा लंबा मैं नहीं करूंगा, शॉर्ट वीडियो रख रहा हूँ। वीडियो को शेयर करना सभी makaut के ग्रुप्स पे ताकि सभी को पता चले ये अपडेट्स। सबसे पहले सबसे पहले वार्निंग अगर आपका आया है तो क्या आपका रिजल्ट रुकेगा? बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। अगर आपने प्रॉपरली सबमिट किया है, अगर आपने आंसर किया है ठीक ठाक से, तो आपका रिजल्ट आ जाएगा। इसको लेकर आपको सोचने का जरूरत नहीं है कि वार्निंग आया है तो आपका पेपर कैंसिल हो जाएगा। अगर आपका पेपर कैंसिल होता तो वहां से आपको पहले किक आउट किया जाता। अगर बहुत सारे स्टूडेंट्स को किया भी गया है, मैंने एक दो स्टूडेंट्स का मुझे रिस्पॉन्स भी मिला है जिनको जिनको निकाला गया था एग्जामिनेशन से, कुछ प्रॉब्लम आ रहा था उनको या फिर लोड शेडिंग हो गया था तो कैमरे में दिख कुछ नहीं रहा था, तो उनको किक आउट किया गया था एग्जामिनेशन से, पर फिर से वो लोग लॉगिन करके ज्वाइन कर पाए थे, तो उनका भी कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर प्रॉपरली आपने सबमिट किया है, अगर आपका दिखा रहा था कि योर एग्जामिनेशन ऑलरेडी सबमिटेड, ये जो आपका रेड आप, आपको पता है and, after ending the examination आपको दिखाता है योर एग्जामिनेशन ऑलरेडी सबमिटेड, तो वो अगर आपका दिखाया है तो आपको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, आपका रिजल्ट बिल्कुल आपको मिल जाएगा। अब जो क्वेश्चन आ रहा था कि आ, और ये भी मैं आपको बता दूं, ये श्योर रहना चाहिए कि आपने कोई गलती नहीं किया, क्योंकि उनके पास रिस्पॉन्स जो है, उनके पास जो रिकॉर्ड है वो रहेगा कि स्टूडेंट्स ने कोई दिक्कत किया है या नहीं, उनके पीछे कोई आया था या नहीं, या फिर वो कोई चीटिंग किए हैं या नहीं, दूसरे किसी फोल्डर में गए हैं या नहीं, ये जो रिस्पॉन्स ये makaut के पास रहेगा। तो ये अगर आपने नहीं किया तो आपको टेंशन लेने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। मैक्सिमम चांस यही है कि आपका कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब देखिए आपको बता देता हूं जो डेट है, डेट कब तक आपका एग्जामिनेशन का रिजल्ट आ सकता है। तो देखिए मैं आपको बता देता हूं टेंथ जुलाई टेंटेटिवली जो पता चल रहा है टेंथ जुलाई आपका रिजल्ट आ जाएगा, जो एट सेमेस्टर का एंड टेंथ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं। होपफुली टेंटेटिव डेट है, चेंज हो सकता है थोड़ा बहुत, पर अभी तक जो पता चल रहा है टेंथ जुलाई आपको मिल सकता है। अब जो सेकेंड, हाँ, फोर्थ, सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं वो भी क्वेश्चन करेंगे। देखिए मैं आपको बता देता हूं, आपका भी होपफुली विद इन टेंथ जुलाई आपको भी मिल जाएगा, मतलब टेंथ जुलाई में आपको भी मिल जाएगा। और अगर आपको टेंथ जुलाई नहीं मिलता है तो विद इन फिफ्टींथ या फिर सिक्सटीन जुलाई आपको भी मिल जाएगा। तो नेक्स्ट फिफ्टीन डेज या फिर सिक्सटीन डेज के अंदर आपको रिजल्ट मिल जाएगा makaut का, तो आपको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। टेंटेटिव डेट है आपका टेंथ जुलाई।
तो यही था आज का वीडियो। वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी makaut के ग्रुप्स पे ताकि सभी को पता चले कि कब तक क्या आ सकता है। और एरर मैसेज अगर आया है किसी का तो वो उनको भी टेंशन लेने का कोई भी ज़रूरत नहीं है, ये अपडेट भी उनको पहुंचना चाहिए। तो सभी makaut के ग्रुप्स पे ये वीडियो शेयर कर दीजिए। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि बहुत ही जल्दी बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपडेट आने वाले हैं, जैसे कैसे आपको प्लेसमेंट के लिए प्रिपरेशन करना है, सब कुछ मैं एक एक करके ये चैनल पर अपलोड करूंगा। क्योंकि आपको पता है मुझे पर्सनली थ्री जॉब्स मिले थे, तो वो उसका एक्सपीरियंस, कैसे आपको जॉब चाहिए, कैसे आपको जॉब मिल सकता है, जॉब का अपडेट, सब कुछ आपको इस चैनल पर मिलेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि कोई भी अपडेट आपका मिस ना हो।